नमस्कार, आप देख रहे हैं Kisan Tak और मैं हूँ आपका दोस्त अंकित शर्मा। आज इस वीडियो में बात करेंगे देश के मौसम की, तो इस वीडियो के अंत तक बने रहें ताकि आपको पता चले कि आपके आसपास का, आपके जिले का, आपके शहर का और आपके प्रदेश का कैसा रहने वाला है मौसम का हाल। तो आइए नजर डालते हैं आईएमडी के मौसम के पूर्वानुमान पे। तो सात नवंबर की अगर हम बात करते हैं, देश के अधिकांश हिस्सों में तो मौसम शुष्क बना हुआ है, लेकिन दक्षिण में ये जो नॉर्थ ईस्ट मानसून था इसका प्रभाव आपको देखने को मिलेगा और दक्षिण के तमाम ऐसे ये राज्य हैं जहां पर अभी भी भारी बारिश और हल्की बारिश देखने को मिल रही है। अगर आपकी नजर जाएगी आप देख पाएंगे ये जो इलाके हैं जिसमें तेलंगाना आता है, यहाँ पर हल्की बारिश की चेतावनी जारी की गई है। उड़ीसा का ये इलाका है, कोस्टल आंध्र प्रदेश का इलाका है, कोस्टल आंध्र प्रदेश के तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पर भारी बारिश है। वहीं अगर हम बात करते हैं तमिलनाडु पुडुचेरी की, तो यहां पर भारी बारिश है। ये जो ऑरेंज कलर का निशान आप देखेंगे आईएमडी इसमें दर्शाता है, तो यहाँ पर आप देख पाएंगे कि यहाँ पर बहुत भारी बारिश है और यहाँ पर तेज हवाएं भी चली हैं। वहीं केरला में आप देखेंगे, केरला के कुछ इलाकों में अति भारी बारिश हुई है और भारी बारिश की चेतावनी है। साउथ इंडिया कर्नाटका में भारी बारिश है, कोस्टल कर्नाटका में भारी बारिश है, नॉर्थ इंडिया कर्नाटका में भारी बारिश है। तो ये तमाम ऐसे इलाके जो दक्षिण के हैं जिसमें रायलसीमा, केरल, आपका आंध्रा आता है और ये जो रायलसीमा का ये कोस्टल आंध्र प्रदेश आता है, ये तमाम ऐसे इलाके हैं जहां पर अभी भी भारी बारिश बनी हुई है। और बताया जा रहा है आईएमडी का पूर्वानुमान है कि 10 तारीख के आसपास तक ये मौसम यहाँ पर ऐसा ही रहने वाला है। 10 तारीख के बाद यहाँ पर थोड़ी राहत देखने को मिलेगी। अगर हम बात करते हैं अगर हम बात करते हैं आठ आठ नवंबर के मौसम के पूर्वानुमान पर, आप देखेंगे कि वही स्थिति अभी भी यहाँ पर बनी हुई है। देश के तमाम हिस्सों में मौसम शुष्क है, लेकिन ये जो इलाके हैं जहां पर आपकी नजर जाएगी आप देखेंगे कि जो हमने आपको पहले बताया था, अब इसमें तेलंगाना में ते, तेज हवाएं चलेंगी और बिजली गिरने की चेतावनी है। वहीं कोस्टल आंध्र प्रदेश में बारिश की चेतावनी है, साउथ इंडिया कर्नाटका में बारिश की चेतावनी है और ये जो इलाके हैं तमिलनाडु पुडुचेरी में यहाँ पर भारी बारिश की चेतावनी है। केरला में भारी बारिश होगी और साउथ इंडियन कर्नाटका में कुछ इलाकों में भारी बारिश की चेतावनी है। कोस्टल कर्नाटका में तेज हवाएं चल सकती हैं, बिजली गिर सकती है। यहाँ पर नॉर्थ इंडिया कर्नाटका में यही हाल रहेगा। तो ये तो हाल है दक्षिण का, जो हमने आपको बताया कि यहाँ पर अभी भी मौसम मानसून वाला बना हुआ है, बारिश यहाँ पर लगातार हो रही है। वहीं बताया जा रहा है कि cyclone का सर्कुलेशन यहाँ भी क्रिएट हो रहा है, जिस कारण से ये प्रभाव आपको अभी और देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं जो पश्चिमी विक्षोभ है जो अभी ऊपर देखने को मिल रहा है, इसका असर अभी आप देखेंगे धीरे धीरे करके देखा जाएगा। मौसम में तापमान में गिरावट होगी। तो जम्मू कश्मीर और लद्दाख का ये इलाका है जिसमें हिमाचल है, आपका उत्तराखंड है, ये तमाम ऐसे इलाके हैं, पहाड़ी क्षेत्र हैं, हिमालयी क्षेत्र हैं, जिसमें आपका जम्मू कश्मीर, गिलगित बाल्टिस्तान, मुजफ्फराबाद आता है और ये तमाम ऐसे इलाके हैं जिसमें आपका लद्दाख का भी है। यहाँ पर आपको बूंदाबांदी और बर्फबारी, छुटपुट बर्फबारी देखने को मिलेगी। हमने पहले भी बताया था, एमडी का ही पूर्वानुमान कहता है। बताया जा रहा है कि ये जो इलाके हैं जहां पर दिल्ली दिल्ली के आसपास का जितना भी एरिया है, जहां पर AQI चार सौ पार कर गया, कहीं पाँच सौ पार कर गया, कहीं छह सौ पार कर गया है, तो यहाँ के लोगों को थोड़ी राहत मिलने वाली है तीन दिन के बाद, क्योंकि हवाओं हवाएं चलना स्टार्ट हो गई हैं और यहाँ से जो हवाएं चल रही हैं वो इस एरिया को पार कर रही हैं, जिस कारण से जो धुंध है वो थोड़ी उसमें कमी राहत नजर आएगी और आने वाले समय में मौसम जो है वो यहाँ पर बेहतर होगा। इस कारण से प्रदूषण का स्तर यहाँ पर कम हो सकता है, लेकिन अभी तीन से चार दिन इसको लगेंगे हवाओं को और अपनी गति पकड़ने में। तो इस कारण से आप देख सकते हैं ये जो तमाम ऐसा इलाका है दिल्ली के आसपास का, जिसमें आपका हरियाणा, चंडीगढ़, दिल्ली, पंजाब और राजस्थान का कुछ इलाका, उत्तर प्रदेश का कुछ इलाका, तो ये तमाम ऐसे प्रदेश हैं दिल्ली एनसीआर से जुड़े हुए जहां पर मौसम अभी थोड़ा सा राहत भरा होने वाला है आने वाले दिनों में, लेकिन अभी प्रदूषण के स्तर में कोई कमी दिखती हुई नजर नहीं आ रही है। तो वहीं अगर हम बात करें पूर्वोत्तर के राज्यों की, तो आप ये देखेंगे कि यहाँ पर कुछ इलाकों में, जिसमें असम, मेघालय आता है, अरुणाचल प्रदेश का कुछ इलाका आता है, यहाँ पर छुटपुट बारिश आपको देखने को मिलेगी, लेकिन अधिकांश हिस्सों में मौसम शुष्क बना रहेगा। दिल्ली एनसीआर के आसपास अभी भी AQI से कोई राहत मिलने की उम्मीद नहीं है। हालांकि हवा चल रही है जैसे कि हमने आपको बताया, तो आने वाले तीन दिन के बाद इसका असर देखने को मिलेगा, तभी पता चल पाएगा कि प्रदूषण के स्तर में कितनी कमी आई है। तो इसका जीता जागता उदाहरण हमने आपको कल भी बताया था अपनी एक वीडियो के माध्यम से कि दिल्ली में ऑड इवन लागू कर दिया गया है, तो जिस कारण से प्रदूषण का स्तर कम करने के लिए कोशिश की जा रही है। तमाम ऐसी सरकार हैं और ऐसी कमेटी बैठाई गई है जिस कारण से लोग परेशान ना हो, इसके लिए तमाम तरीके की मशीनरी का प्रयोग किया जा रहा है, जगह जगह छिड़काव किया जा रहा है, पानी छिड़का जा रहा है, कंस्ट्रक्शन वर्क पे रोक लगा दी गई है। तो खेती किसानी और मौसम से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप हमारे साथ बने रहें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। देखते रहें Kisan Tak. धन्यवाद।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक ज़रूर करें। अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन भी दबा दें।